नमस्कार, मैं professor Madhu Gupta, department of community medicine and school of public health PGI Chandigarh से आपसे बात कर रही हूँ। और आज मैं जिस विषय में बात करने जा रही हूँ वो बहुत ही ज़रूरी है। उसका विषय है गर्भ अवस्था के दौरान danger sign, खतरे के चिन्ह के लिए महिलाओं को क्या-क्या जानकारी होनी चाहिए ताकि माँ और बच्चा स्वस्थ रह सकें। सो कौन-कौन से ऐसे खतरे के निशान होते हैं जो माओं को, महिलाओं को pregnancy में दौरान उनके बारे में जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि ये जो खतरे के चिन्ह हैं महिला को घर में किसी भी दौरान नौ महीने के अंदर हो सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी कि अगर महिला को नीचे पानी, पानी की जगह उनको खून चलना शुरू हो जाए, सो जिसे पर वजाइनल ब्लीडिंग कहा जाता है, सो वजाइना से उनका खून निकलना शुरू हो जाए। सो नॉर्मली pregnancy में ब्लीडिंग नहीं होनी चाहिए। अगर ये हो रही है तो इसका मतलब कोई खतरा है। आपको उस स्थिति में तुरंत ही अस्पताल के लिए तैयारी करनी चाहिए और जब आप जाएं तो आप ध्यान रखें कि गाड़ी में आपने बाईं तरफ लेट के जाना है अस्पताल और सीधा इमरजेंसी में लेबर रूम में पहुंचना है और वहाँ पे जो भी आपके Doctor या नर्स होंगे तो उनको सबसे पहले ये वाली दिक्कत के बारे में बताना है। सो, घर में नहीं रहना है, किसी दाई को नहीं बुलाना है और सीधा पास ही जहाँ पे डिलीवरी की सुविधा है वहाँ पे पहुँच जाना है। दूसरा, अगर आपके नीचे हल्का ग्रीन कलर का, हरा रंग का पानी निकलना शुरू हो जाए, ये पानी तब निकलता है जब शिशु जो हमारा न्यूबॉर्न बेबी है वो बीच में ही पॉटी कर दे, तो ये भी बहुत ही खतरे की निशान है और इससे बच्चे की जान भी जा सकती है। तो तुरंत ही आप पैड एक रखिए और अस्पताल की तरफ रवाना हो जाइए। मैं बताऊंगी बाद में कि कैसे आपने तैयारी करनी है अस्पताल जाने के लिए और कैसे अपने आप को तैयार रखना है। ये गर्भावस्था के जो आखिरी के तीन महीने होते हैं उसमें ये सावधानी देना बहुत ज़रूरी है। तो जैसा कि मैंने बताया कि हरा पानी निकल सकता है, ये भी खतरे का निशान है। अब मैं बात करूंगी अगला खतरे का निशान, जैसे कि आपको मालूम है जो बच्चा होता है वो एक थैली में होता है, पानी की थैली में, एमनियोटिक फ्लूइड कहते हैं उसको। सो, वो जो फ्लूइड है बच्चा उसके अंदर सेफ रहता है। कई बार घर पे ऐसा होता है कि वो थैली फट जाती है। सो फट जाने के बाद वो जो पानी है वो पेशाब की तरह बाहर निकलता है, तो महिला को पता नहीं चलता कि वो पेशाब है कि वो थैली फट चुकी है, लेकिन वो पेशाब जो होता है वो कम आएगा, कम मात्रा में होता है और ये बहुत ज़्यादा पानी निकलना शुरू हो जाता है। सो ये इसका ये मतलब है कि आपका थैली फट चुकी है और किसी भी दौरान लेबर शुरू हो सकती है। अगर आप इस व्यवस्था में घर पे रहते हैं तो बच्चे में इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं और इसीलिए तुरंत ही अगर ऐसा कोई चिन्ह होता है या बच्चे की थैली, पानी की थैली फट जाती है घर में, तो आपको तुरंत ही लेबर रूम में जाना है और आपको वहाँ पे इसका इलाज करवाना है ताकि बच्चे को इन्फेक्शन ना हो, बच्चा स्वस्थ रहे और आप भी स्वस्थ रहें। तीसरी जो खतरे का चिन्ह है वो है बच्चे की जो मूवमेंट होती है, फीटल मूवमेंट, उसका ध्यान रखना। कई बार बच्चा अंदर ही गुम हो जाता है और अंदर ही डेथ हो सकती है। तो माँ को इसके बारे में कैसे जानकारी होनी चाहिए कि बच्चा स्वस्थ है? उसके लिए ज़रूरी है कि आप खाना खाने के बाद आप आराम से एक घंटा लेट जाइए, सुबह, दोपहर और रात को, और आपने गिनना है कि एक घंटे के अंदर बच्चा कितनी बार घूमता है। अगर एक घंटे के दौरान बच्चा तीन बार से कम घूम रहा है तो ये खतरे का चिन्ह है। आपने रुकना नहीं है घर में, तुरंत ही आप अपने नज़दीकी अपने पति को या घर में जो भी आपके परिवार में हैं उनको बताइए और तुरंत अस्पताल में चले जाइए। इससे बच्चे को आप बचा सकते हैं। बच्चे को स्ट्रेस हो रहा है इसलिए बच्चा जो घूमना है उसका धीरे हो चुका है। सो इसमें भी आपने रुकना नहीं है। इसके बाद जो खतरे के चिन्ह है जैसे दौरा पड़ना। सो दौरा पड़ना जो है इससे भी माँ और बच्चे को बहुत खतरा होता है। इसमें फिट आना, जैसे मिर्गी के दौरे पड़ते हैं वैसा होता है। तो अगर बीपी आपका ज़्यादा हाई है उस वजह से हो सकता है, इसलिए जान भी जा सकती है। तुरंत आप अस्पताल जाइए, लेबर रूम में आपने रिपोर्ट करना है। फिर उसके बाद अगर आपका बीपी हाई होता है, अगर बहुत हाई हो रहा है तो हेडेक हो सकता है, सिर में दर्द, या आपको धुंधला दिखाई दे सकता है, या कई बार आपकी जो उंगलियां हैं, जो आप रिंग्स डाली हुई हैं आपने, अंगूठियां, वो टाइट हो जाती हैं, तो इसका भी ये मतलब है कि आपका बीपी हो सकता है तेज़ हो, या फिर टांगों में सोजिश आ जाना। सो इसके लिए ज़रूरी है कि आप जो नज़दीकी अस्पताल है वहाँ जाइए और चेक करवाइए अपना ब्लड प्रेशर। फिर आपका अगर तेज़ बुखार हो रहा है, बहुत तेज़ बुखार होने पे भी आपको घर में नहीं रुकना और लेबर रूम में जाना है। आजकल कोविड नाइन्टीन का पैंडेमिक है तो ये भी एक खतरे का चिन्ह है। अगर आपके घर में किसी को कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव हुआ है तो भी आपको दिखाना ज़रूरी है, आप उसके कांटेक्ट हैं। और दूसरा, अगर आपको इन्फ्लुएंजा लाइक सिम्टम्स हैं जैसे कि बुखार होना, खांसी होना या गले में पेन होना या सांस लेने में दिक्कत आना, तो हो सकता है आप कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव हों और आपने तुरंत ही अस्पताल जाना है, घर में नहीं रुकना।
और उसके बाद जो अगला खतरे का चिन्ह है वो पेट में दर्द होना। बहुत तेज़ पेट में दर्द होने के दो तीन कारण हो सकते हैं। एक तो जो दर्द है वो आप हो सकता है कि प्री मेच्योर लेबर है, तो वो जो दर्द है वो आएगी, थोड़ी देर रहेगी, तेज़ होगी और फिर उसके बाद चली जाएगी, बार बार आएगी और चली जाएगी। तो हो सकता है कि आपको सातवें आठवें महीने में अगर ये दर्द हो रही है तो हो सकता है ये प्री मेच्योर लेबर हो। और अगर कई बार क्या होता है कि अंदर ही प्लेसेंटा अलग हो जाता है बच्चे से और खून जमा हो सकता है, उसके उस समय भी पेन होती है। माँ को एक ही लक्षण होता है कि पेन होना, उस उसमें भी आपने घर में नहीं रुकना और तुरंत ही अस्पताल के लिए रवाना होना है। सो, अब आपको कैसे तैयारी रखनी है, आपको इसके लिए एक बैग रेडी रखना है। जब आपके छः महीने पूरे हो जाते हैं तो ख़तरे के जो चिन्ह हैं उसके ज़्यादा चांसेस होते हैं ख़तरा होने के, तो आप एक बैग तैयार रखिए, उसके अंदर कुछ पैसे, ऑल्दो सब कुछ फ्री है पर फिर भी कुछ पैसे एक दो हज़ार आप रख सकते हैं। और आपके जितने भी एंटीनेटल रिकॉर्ड्स हैं, आपने अभी तक जितनी भी आपने एंटीनेटल चेकअप करवाया है, उनकी blood investigations, cards, OPD cards, ultrasound reports, वो एक जगह एक फ़ोल्डर में, प्लास्टिक के फोल्डर में डाल के रखिए उस बैग में। बच्चे के कपड़े, अपना गाउन उस बैग में और पैड्स डाल के रखिए। वो बैग एकदम रेडी होना चाहिए आपका। और घर में सबको पता हो कि अगर बाई चांस आपको कोई ख़तरा होता है तो आप वो बैग एकदम से, उसमें टाइम ना वेस्ट करें और एकदम से बैग उठा के आप चलने के लिए तैयार हों। एम्बुलेंस के नंबर्स उस पर लिखे हों, सामने ही हों। और आपकी ये व्यवस्था भी होनी चाहिए कि अगर इमरजेंसी होती है तो आप किसको कॉल करेंगे, कौन सी गाड़ी आपको लेके जाएगी अगर एम्बुलेंस की व्यवस्था नहीं हो पाती। सो, ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपने ख़तरे के दौरान जो डेंजर साइंस हैं उस समय आप कैसे जल्दी से एक्शन लेके बच सकते हैं और माँ और बच्चा दोनों स्वस्थ रह सकते हैं। और एक बहुत ज़रूरी बात है जो आप प्रिपरेशन में आपको ध्यान रखने वाली है कि आप पहले से ही तय कर लें कि आपने डिलीवरी किस अस्पताल में करानी है, आप कहाँ जाना चाहते हैं, ताकि अगर आपको कोई इमरजेंसी होती है तो आप इसमें टाइम ना वेस्ट करें कि हमने डिलीवरी कहाँ करानी है। आपको पहले से ही पता हो कि मैं इस अस्पताल में जाकर डिलीवरी कराना चाहती हूँ। सो ये भी आप मतलब इसे हम कहते हैं birth preparedness and complication readiness. So पहले से ही आपका एक प्लान बना हो कि यहाँ मैं डिलीवरी इस अस्पताल में करवाना चाहती हूँ। सो, मैं आशा करती हूँ कि आपको ये जानकारी यूज़फुल लगी होगी और आप ध्यान देंगे। नमस्कार।